Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो आज भी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ छोटे छोटे ऐसे kitchen tips जो आपके घर और किचन के मुश्किल कामों को करेंगे बहुत ही ज़्यादा आसान। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से आज का ये यूज़फुल वीडियो हम शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, आज का जो पहला टिप है वो है मेरा यहाँ पर इस तरह के बर्तनों को लेकर। कई बार गैस खत्म हो रहा होता है या फिर कई कारणों की वजह से हमारे जो बर्तन होते हैं उनकी तली इस तरह से एकदम काली हो जाती है और जिसे साफ करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो एक बहुत बढ़िया सा तरीका आपके साथ शेयर करूंगी जिससे इस तरह के जो काले बर्तन हैं उन्हें बहुत ही आसानी से आप साफ कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले एक बर्तन में मैंने ले लिया है दोस्तों गेहूँ का आटा। गेहूँ का आटा ही आपको लेना है, कोई भी और चीज़ नहीं चलेगी, ठीक है। इसके बाद दोस्तों इसके अंदर आपको ऐड करना है शैम्पू। तो शैम्पू कोई भी यूज़ कर सकते हैं जो भी आपके घर में हो ना, वो थोड़ा सा शैम्पू आप इसके अंदर डाल दीजिएगा। इसके बाद दोस्तों आपको लेना है यहाँ पर वाइट विनेगर, जो कि सफ़ेद सिरका होता है ना, वो ले लीजिएगा, या कोई भी सिरका जैसे सेब का सिरका या फिर जामुन का सिरका, कोई भी सिरका हो वो ले लेना है आपको। और थोड़ा सा इसके अंदर आपको ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद इसको अच्छे से आपको क्या करना है, मिक्स कर देना है। तो इस तरह से हाथों से कर दीजिए या फिर आप चम्मच की सहायता ले लीजिए। और ये हमारा एक मिश्रण बनके तैयार हो चुका है। अब चलिए मैं बताती हूँ कि किस तरह से आपको इसको यूज़ करना है। अब दोस्तों आपका जो जला हुआ पार्ट है, जो बिल्कुल काला हो चुका है, चाहे वो कढ़ाई का हो या फिर इस तरह से भगोने का हो या फिर कोई भी बर्तन, ठीक है, उसके ऊपर इस लेप को आपको लगा देना है। और इसको लगाने के बाद लगभग पाँच से दस मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दीजिएगा, ठीक है। पाँच से दस मिनट में ही आप देखेंगे जितनी भी इस तरह की गंदगी है, कालक है, वो क्या होगी ना, बहुत अच्छे से फूल जाएगी। और जब आप इसे रगड़ोगे ना तो बहुत ही आसानी से वो क्लीन होती चली जाएगी। तो इसे मैं ऐसे ही छोड़ देती हूँ लगभग पाँच मिनट के लिए। तो पाँच मिनट हो गए हैं दोस्तों। इसके बाद आप ले लीजिएगा कोई भी स्क्रबर, और स्क्रबर लेने के बाद आपको क्या करना है, इस तरह से इसको रब करना है। जैसे ही आप इसको रब करोगे आप देखोगे जितनी भी कालक होगी, जितनी भी गंदगी होगी, बहुत अच्छे से वो छूटती चली जाएगी, ठीक है। यहाँ पर आप देख ही सकते हैं ये मिश्रण बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होता है, जिससे जितने भी इस तरह के जो जले हुए बर्तन हैं, ठीक है, उनकी कालक है वो बहुत ही आसानी से दो मिनट में ही निकल के इस तरह से छूट जाती है। ज़्यादा आपको मेहनत भी नहीं करना पड़ता है और ज़्यादा आपको रगड़ना भी नहीं पड़ता। ये देखिए मैं आपको यहाँ पर टिश्यू पेपर से साफ करके भी दिखा रही हूँ कितने अच्छे से ये क्लीन हो चुका है, ठीक है। अब बस इसको एक बार अच्छे से आपको पानी से वॉश कर लेना है। है ना दोस्तों, कितना यूज़फुल सा आइडिया। तो आप इसको ना ट्राई करके ज़रूर से देखिएगा, आपको ज़्यादा मेहनत भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपके जो घर के बर्तन है ना एकदम चमाचम चमक जाएंगे। दोस्तों इस तरह से ब्रश जो होते हैं ना, हम सभी के पास होते हैं, हम इनसे दांत साफ करते हैं, लेकिन कई बार कहीं हम बाहर घूमने जाते हैं तो आपने देखा हो ये जो ब्रश है ना, इस तरह से हम बैग के अंदर डाल के लेके जाते हैं। और इस तरह से डालने से क्या होता है, ये आपस में एक दूसरे से टच होते रहते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा गंदा लगता है। तो कई बार दोस्तों इस तरह की प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ती है। तो एक बहुत बढ़िया सा टिप आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिससे इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। सिल्वर फॉइल तो हम सभी के घर पे होता है। आपको क्या करना है, सिल्वर फॉइल लेना है और सिल्वर फॉइल को लेने के बाद इसको इस तरह से देखिए आपको क्या करना है, टुकड़ों में तोड़ लेना है। और ये जो टुकड़े हैं ना, इनको इस तरह से उठाइए और एक ब्रश में इस तरह से लपेट दीजिए। इससे आपका जो ब्रश है वो भी अच्छे से यहाँ पर पैक हो जाएगा और बिल्कुल गंदा भी नहीं होगा। ये देखिए मैं आपको यहाँ पर पैक करके दिखा रही हूँ, बिल्कुल इसी तरह से आपको भी पैक कर लेना है। अब देखिए इसको आप ना अपने बैग के अंदर जब डालेंगे तो ये आपस में बिल्कुल भी टच नहीं होंगे। कहीं सफ़र पे जा रहे हैं तो दोस्तों ये वाला ट्रिक ना आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। तो चलिए दोस्तों फिर फटाफट से अपना अगला यूज़फुल ट्रिक भी देख लेते हैं। बरसात का मौसम चल रहा है और बरसात के मौसम में आपने देखा होगा हम टमाटर अगर ज़्यादा क्वांटिटी में लाते हैं तो दोस्तों बहुत ही जल्दी से वो सड़ने लगते हैं। तो इसके लिए एक बहुत ही बढ़िया सा टिप शेयर कर रही हूँ। ये देखिए, एक बाउल में आपको पानी ले लेना है और पानी लेने के बाद आपको क्या करना है, इसके अंदर ना थोड़ी सी हल्दी डाल देना है, बहुत ज़्यादा नहीं, लगभग एक चौथाई चम्मच के करीब। ये देखिए मैंने हल्दी ले ली है। हल्दी को क्या करना है, आपको अच्छे से इस पानी में मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद जो भी टमाटर आपको स्टोर करके रखने हैं उन्हें एक एक करके इस तरह से इस पानी के अंदर डाल दीजिएगा। डालने के बाद लगभग पाँच मिनट के लिए इसको इसी तरह से आपको पड़ा रहने देना है और पाँच मिनट के बाद दोस्तों आप क्या कीजिएगा, इन टमाटरों को निकाल लीजिएगा। ये छोटा सा ट्रिक है, लेकिन दोस्तों आप देखेंगे कि इससे आपके जो टमाटर है काफ़ी लंबे टाइम तक सुरक्षित रहते हैं। अगर आप इसे स्टोर करके रखना चाहते हो या ज़्यादा कभी टमाटर लेके आते हो तो इस ट्रिक का यूज़ करके ज़रूर से देखिएगा, आपके टमाटर बिल्कुल वैसे के वैसे ही रहेंगे, जल्दी से न सड़ेंगे और ना ही गलेंगे। दोस्तों इस तरह की चाय छन्नी हम सभी के घर पे होती है, लेकिन इस तरह की जो चाय की छन्नी होती है ना बहुत ही जल्दी से गंदी हो जाती है, काली काली सी हो जाती है, क्योंकि इससे हम लगातार चाय छानते रहते हैं। तो इस तरह की जो छन्नियाँ हैं उनको साफ करने का एक बहुत ही बढ़िया सा ट्रिक आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिससे ये ना मिनटों में साफ हो जाएंगी। तो यहाँ पर देखिए आपको क्या करना है, एक बाउल के अंदर आपको डालना है गर्म पानी। ठंडा पानी आपको यूज़ नहीं करना है, ठीक है, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं, मतलब गर्म गुनगुना पानी आप ले सकते हैं। इसमें डालना है आपको नमक और थोड़ा सा जो खाने वाला सोडा होता है ना वो सोडा ले लीजिएगा, ठीक है। डालने के बाद आपको अच्छे से इसको क्या करना है दोस्तों, मिक्स कर देना है। इसके बाद कोई भी शैम्पू आप ले लीजिएगा, थोड़ा सा बस इसके अंदर डाल देना है और अच्छे से इसको देखिए मिक्स करके आप क्या कीजिए, जो आपकी छन्नी है ना उसको इसके अंदर डाल दीजिए। लगभग 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ सकते हैं आप, तो मैं इसको डाल देती हूँ और 10 मिनट के लिए छोड़ दूंगी। तो 10 मिनट हो गए हैं दोस्तों। इसके बाद कोई भी पुराना ब्रश ले लीजिएगा और उससे आपको क्या करना है, इसको इस तरह से रगड़ कर साफ करना है। जब आप इस तरह से इसको रगड़ोगे ना तो आप देखोगे जितनी भी गंदगी है वो छूटती चली जाएगी और आपकी जो छन्नी है गंदी बिल्कुल मिनटों में चकाचक हो जाएगी। ज़्यादा आपको यहाँ पर मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और दोस्तों बीच-बीच में ना इसको ज़रूर से क्लीन कीजिए, क्योंकि ना इस तरह से हम इसमें चाय छानते हैं तो बहुत सारी गंदगी हो जाती है और वही अगर छन्नी हम यूज़ करते रहें तो ये हमारी सेहत के लिए भी बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह होती है। पानी आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा काला हो गया है, तो इसको मैं एक बार अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ और इसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों हमारी चाय छलनी कितने अच्छे से साफ़ हो गई है। I hope दोस्तों ये छोटा सा आइडिया भी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा, तो इसको आप ट्राई करके ज़रूर से देखिएगा।
प्याज काटना दोस्तों हम किसी को पसंद नहीं होता है, क्योंकि इसे जब हम काटते हैं तो हमारी आंखों से आंसू भी आते हैं। साथ ही साथ दोस्तों इसे काटना बहुत ही ज़्यादा झंझट का काम लगता है। तो आज एक बहुत ही बढ़िया सा ट्रिक आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिससे ना तो आपकी आंखों में आंसू आएंगे और फटाफट से आप बहुत सारा प्याज काट पाएंगे। तो जब भी आप दोस्तों प्याज को काटें सबसे पहले आपको इस तरह से इसको छील लेना है और आंखों में आंसू ना आए इसलिए आपको क्या करना है, इसको रख देना है फ्रीजर के अंदर। ठीक है, फ्रीजर के अंदर रखने के बाद लगभग पाँच से दस मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दीजिएगा। ये कमाल की टिप है दोस्तों, आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। ठीक है, पाँच से दस मिनट के बाद आपको क्या करना है, इन्हें बाहर निकाल लेना है। तो प्याज काटने का एक बहुत ही प्यारा सा तरीका मैं आपके साथ शेयर करूंगी, जिसमें आपको चाकू की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप फटाफट से बहुत सारा प्याज यहाँ पर छील पाएंगे। दोस्तों कई बार हमें बिरयानी बनानी होती है या कई सारी ऐसी रेसिपी होती है जिसमें बहुत बारीक बारीक प्याज की ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि चाउमीन हुई या फिर प्याज का पराठा, जिसमें मोटे टुकड़े होने की वजह से उसे हमें बनाने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आती है। तो इस तरह से आप फटाफट से ढेर सारा प्याज बिल्कुल मिनटों में काट सकते हैं। बहुत ही यूजफुल सा आइडिया है दोस्तों, ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। और इसके लच्छे इतने ज़्यादा बारीक होते हैं, इतने ज़्यादा पतले होते हैं कि जिस भी रेसिपी में आपने इसको डाल दिया ना तो उसकी सुंदरता बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगी। इतने ज़्यादा ये पतले पतले से लच्छे निकलते हैं ना इससे, ये देखिए कितने ज़्यादा ट्रांसपेरेंट है और इसके लिए हमें चाकू वगैरह की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये देखिए कितने फटाफट से और कितने बारीक बारीक से लच्छे यहाँ पर कटते चले आ रहे हैं। मुझे तो ये ट्रिक बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी, आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। आप देख ही सकते हैं और एक बार ट्राई करके ज़रूर से देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि इस तरह से प्याज काटने में ना तो हमारी आंखों से आंसू आते हैं और ना ही ज़्यादा हमें मेहनत करनी पड़ती है। ये देखिए बिना चाकू के हमारा यहाँ पर प्याज कट के तैयार हो चुका है। तो इसे ट्राई करने के साथ साथ दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। और दोस्तों इसके जो छिलके हैं इन्हें भी फेंकने की ज़रूरत नहीं है। आप क्या कीजिए, इन्हें इस तरह से कोई भी सेफ्टी पिन ले लीजिए और उसमें आपको क्या करना है, इसको पिरो देना है। पिरोने के बाद दोस्तों ये हमारा एक सेफ्टी पिन बनके तैयार हो जाएगा। इसमें छिलके प्याज सबको आप लगा लीजिएगा और इसके बाद किचन में कहीं भी आप इसको लटका दीजिए, बाथरूम में आपके यहाँ पर बिल्कुल भी छिपकली नहीं आएगी, क्योंकि छिपकली को इसकी गंध बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती है। अगर आपकी भी किचन में बाथरूम में बहुत ज़्यादा छिपकलियाँ हैं ना, तो ये टिप भी आप ट्राई कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का ये वीडियो भी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो हमेशा की तरह शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। कल फिर से मिलेंगे दोस्तों एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।